हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आज मैं आपकी थर्ड सेमेस्टर की साइंस की क्लास लेकर के आई हूँ। इसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं एमसीक्यू क्वेश्चन वो कराने वाली हूँ। और ये क्वेश्चन मैंने आपके पूरे पाठ्यक्रम से लिए हुए हैं, पूरे सिलेबस से हैं, तो साथ-साथ आपका रिवीजन भी जो है वो हो जाएगा। तो आप सभी लोग जुड़ जाइएगा, क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। आते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने, न्यूटन ने, आर्किमिडीज ने या सैमुअल मोर्स ने? तो टेलीफोन का आविष्कार फटाफट से आंसर करो, किसने किया था? ये किया था ग्राहम बेल ने। तो आंसर आपका सही रहेगा ए ऑप्शन। न्यूटन ने क्या किया था? तो न्यूटन ने गति विषयक नियम दिए हैं आपके, जिसमें पहला नियम है जड़त्व का नियम, उसको बोलते हैं। गति का जो द्वितीय नियम है जिसको हम संवेग का नियम बोलते हैं, और गति का तृतीय नियम है आपका क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। इनको रिवाइज ज़रूर कर लेना, फर्स्ट सेमेस्टर में ये है, थर्ड में तो नहीं है, बट इनको रिवाइज ज़रूर करिए। क्वेश्चन क्या है साइंस में आपके पिछले सेमेस्टर से भी आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, वायुमंडलीय दाब मापने का यंत्र है ग्रेवीमीटर, लैक्टोमीटर, फैदोमीटर या बैरोमीटर। वायुमंडलीय दाब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। वायुमंडलीय दाब का हम मापन करते हैं बैरोमीटर के द्वारा। ग्रेवी मीटर का काम क्या है? तो ग्रेवी में क्या क्या होता है, सब्जी में जो ग्रेवी आपकी होती है उसमें पानी और तेल होता है ना, तो बस वहीं से याद कर लो, ग्रेवी मीटर का प्रयोग हम करते हैं पानी में तेल की मात्रा का मापन करने के लिए। लैक्टोमीटर, तो लैक्टोबैसिलस जीवाणु आपने सुना था, कहाँ पर होता है? दूध में, ठीक है ना, वही उत्तरदायी है दही बनने के लिए। तो इसी कारण लैक्टो, लैक्टोमीटर का प्रयोग कहाँ करोगे? ट्रिक बस अपनी जोड़िएगा, जैसे आपको आसान लगे वैसे बस आपको याद करना है। तो लैक्टोमीटर का प्रयोग हम करते हैं दूध की शुद्धता मापने में। फैदोमीटर का यूज़ कहाँ करते हैं? तो ये याद रखना, ये समुद्र की गहराई मापन में फैदोमीटर प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है, यह बताया आइंस्टाइन ने, सीवी रमन ने, आइजैक न्यूटन ने या एस एन बोस ने? तो पृथ्वी हर चीज़ को अपनी तरफ खींच रही है, ये दिया था न्यूटन ने नियम, ठीक है। न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम है। इन्होंने, इनके शायद कि आपने शायद घटना सुनी होगी, वो सेब गिरा था और वहीं से नियम जो बना हुआ है, ठीक है। चलिए, सी वी रमन के जन्म दिवस पे ही हम जो विज्ञान दिवस है वो मनाते हैं, तो इनके बारे में ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजा रोग किस सूक्ष्म जीव से जनित है? Vibrio cholerae, Salmonella typhi, Entamoeba histolytica, Mycobacterium tuberculosis. हैजा।
हैजा को हम कॉलेरा भी बोलते हैं, इसीलिए इसका जो सूक्ष्म जीव रहेगा जिससे ये फैलता है वो है आपका विब्रियो कॉलेरी। साल्मोनेला टाइफी किसका? तो ये टाइफाइड का है, टाइफी टाइफाइड। एंटअमीबा हिस्टोलिका याद रखना, पेचिश की बीमारी जो है वो इसी कारण होती है। और माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो जीवाणु है, बैक्टीरिया है, ये टीबी की जो बीमारी होती है ना उसके लिए उत्तरदायी है, टीबी की बीमारी के लिए, जिसको आप आ, क्या बोलते हैं, क्षय रोग भी बोला जाता है टीबी को। इसके बाद आएंगे, हरित लवक पाया जाता है जंतु कोशिका में, कवक में, विषाणु में या वनस्पति कोशिका में। अब देखिए हरित लवक आप जानते हैं इसको क्या बोलते हैं, हम क्लोरोफिल बोलते हैं। और ये कुछ मतलब ये क्या है, हरे रंग का है, तो हरे हरे कौन सी चीज़ें होती हैं, वनस्पतियाँ होती हैं। तो सीधी सी बात है किसमें पाया जाएगा, वनस्पति कोशिका में ही पाया जाएगा। हरित लवक जो है क्लोरोफिल है वो केवल और केवल वनस्पति कोशिका में होता है, जंतु कोशिका में नहीं होता है। यही अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर लिखिए, तो आपके लिए पॉइंट यहाँ से तैयार भी हो गया कि जंतु कोशिका में क्लोरोफिल या आपका हरित लवक नहीं होता है, पौधों में यानी कि वनस्पति कोशिका में होता है। हरित लवक रहित पौधों का समूह है, शैवाल, अनावृतबीजी, कवक या उपरोक्त सभी। तो याद रखना आपके जो कवक होते हैं इनमें हरित लवक नहीं पाया जाता, इसी कारण ये अपना भोजन नहीं बना पाते हैं। कवक यानी कि फंगी, फंगी में हरित लवक नहीं होता है, ठीक है। आपने सुना भी होगा शैवाल और कवक का सहजीविता का लक्षण, तो इसी सहजीविता यहीं पर है कि कवक भोजन बना नहीं पाता है तो शैवाल उसको भोजन प्रदान करता है, और शैवाल के पास रहने का स्थान नहीं होता तो कवक उसको स्थान देता है। तो इस प्रकार से इनकी सहजीविता से बनता है लाइकेन। आगे आइएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस से द्रव में बदलने की क्रिया को कहते हैं। गैस से द्रव में जाना, गलनांक, हिमांक, वाष्पीकरण या संघनन। देखो गलनांक और हिमांक पहले समझ लो क्या होते हैं। गलनांक का मतलब क्या है, गलन मीन्स पिघलना, यानी कि एक ऐसा तापमान, एक ऐसा ताप जहाँ पर कोई वस्तु गलना शुरू करती है, पिघलना शुरू करती है, वो उसका गलनांक होता है। हिम, हिम मीन्स होता है जमना, एक ऐसा तापमान जहाँ पर वस्तु जमना प्रारंभ करेगी यानी कि ठोस होना प्रारंभ करेगी, वो उसका होता है हिमांक। ये तो तापमान हो गए, और प्रक्रिया होगी हिमीकरण, ठीक है। वाष्पीकरण में क्या होता है, वाष्पीकरण एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो भी आपका द्रव होगा वो गैसीय अवस्था में जाने लगेगा। और संघनन जो प्रोसेस है वो इसकी उल्टी है। इसमें क्या होता है, गैस से हम जाते हैं द्रव अवस्था में। यहाँ पूछा था गैस से द्रव में बदलने की क्रिया, तो ये कहलाएगी संघनन, ठीक है।
मैं यहाँ पर आपको समझा भी देती हूँ। ऐसे तीन अवस्थाएँ होती हैं पदार्थ की, ठोस, द्रव और गैस। तो जब हम ठोस से द्रव में जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं गलन, यानी कि मेल्टिंग प्रोसेस जो रहती है वो मेल्टिंग रहती है। द्रव से जब हम गैस में जाते हैं तो ये कहलाती है वाष्पीकरण अवस्था, ठीक है। गैस से जब हम द्रव में आएंगे तब हमारा होता है संघनन की प्रोसेस, और जब हम द्रव से ठोस में आते हैं तो हमारी प्रोसेस होती है हिमीकरण की, उसको हम जमना कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ जल का उदाहरण लेते हुए भी समझ सकते हो। जब आप जल को लेंगे तो यहाँ पर देखिए बर्फ़ होगा ठोस अवस्था में, द्रव अवस्था में जल होगा और गैसीय अवस्था में जल वाष्प होगी। तो देखो बर्फ़ से जल बनना क्या होगा, गलना, गलना उनका पिघलना। जल से जल वाष्प बन जाना, यानी कि द्रव से आप कहाँ जा रहे हो, गैसीय अवस्था में जा रहे हैं, तो ये आपकी वाष्पीकरण वाली प्रोसेस हो जाएगी। जब आप लौट करके उल्टा चलेंगे, जलवाष्प से जल यानी कि गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में आना, तो वो रहेगा संघनन। और जब आप जल से बर्फ़ बनाएंगे यानी कि द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में आओगे तो वो कहलाएगा हिमीकरण। नेक्स्ट आइएगा, घड़े में रखा पानी ठंडा हो जाता है संवहन विधि के द्वारा, चालन विधि के द्वारा, क्वथन विधि के द्वारा या वाष्पन विधि के द्वारा। तो ये ठंडा होता है वाष्पन विधि के द्वारा। जो मटका होता है, घड़ा होता है, उसमें छोटे छोटे छिद्र से होते हैं, हल्के हल्के से रंध्र, उसके द्वारा पानी क्या है रिस रिस के बाहर आता रहता है। तो यहाँ पर जो प्रोसेस चलती है वो वाष्पन की प्रोसेस चलती है, इसी विधि के द्वारा ठंडा रहता है। यहीं पर संवहन और चालन विधि ये क्या है, ये आपकी ऊष्मा संचरण की तीन विधियाँ थीं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है प्रीवियस ईयर में। ऊष्मा संचरण की कितनी विधियां हैं, तो तीन विधियां हैं। कौन-कौन सी हैं, एक है संवहन, दूसरी चालन और तीसरी आपकी है विकिरण। ठीक है, ये तीन याद रखना, संवहन, चालन और विकिरण। मैं तीनों एक साथ लिख देती हूँ तो कंफ्यूज नहीं होंगे आप। संवहन, चालन और विकिरण, ये किसकी हैं, तो ये ऊष्मा के संचरण की विधियां हैं। विकिरण ऊष्मा संचरण की विधियां हैं। चना मटर की जड़ों की गांठों में पाया जाने वाला जीवाणु है। अगले क्वेश्चन का उत्तर दीजिएगा। राइजोबियम, क्लास्ट्रीडियम, एजोटोबैक्टर या लैक्टोबैसिलस। तो चना मटर जो भी आपकी दलहन वाली फसलें होती हैं, इनमें एक जीवाणु पाया जाता है, ठीक है, उसका नाम क्या है, तो वो है आपका राइजोबियम, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी है। कुम्हार के चाक की गति होती है घूर्णन गति, सरल रेखीय गति, वृत्तीय गति या फिर दोलन गति। कुम्हार के चाक की गति, देखो कुम्हार का चाक आपने देखा होगा इस प्रकार से, तो वो ऐसे ही घूमता रहता है, ऐसे ही तो घूमता है। यानी कि अगर आप देखोगे तो वो एक अक्ष के ही परते घूमता रहता है, जैसे लट्टू घूमता है या जैसे हमारी पृथ्वी अपनी अक्ष पर घूम रही है। और जब कोई पिंड या वस्तु अपनी अक्ष पर घूमती है तो वो कहलाती है घूर्णन गति। सरल रेखीय गति क्या होता है? जब कोई पिंड या वस्तु सरल रेखा में चलता रहे, जैसे कोई कार है आपकी या बाइक है वो सीधे जा रही है, तो ये क्या होगी? सरल रेखीय गति हो जाएगी। वृत्तीय गति क्या होती है? किसी पिंड का वृत्ताकार मार्ग पर घूमना, वो कहलाता है वृत्तीय गति। यानी कि जो कोई पिंड है और वो घूम रहा है, चक्कर लगा रहा है और एक वृत्ताकार मार्ग बना रहा है, यानी कि इसी मार्ग पर बार बार घूम रहा है, तो ये होती है वृत्तीय गति। और दोलन गति तो आपको पता ही है कि साम्य स्थिति के आगे पीछे इधर उधर घूमना ही कहलाता है दोलन गति। ठीक है, ये पिंड यहाँ है, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ आएगा, इस प्रकार से घूमते जाना, ये है दोलन गति। प्रथम प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है सरौता, नेल कटर, सीढ़ी या हैंडपंप। उत्तोलक कितने प्रकार के होते हैं पता है सभी को? उत्तोलक को तीन भागों में बांटा गया, यानी कि उत्तोलक तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है प्रथम श्रेणी श्रेणी का, एक होता है द्वितीय श्रेणी का और एक होता है आपका तृतीय श्रेणी का। यहाँ तीन पॉइंट समझने वाले हैं। एक है आपका आलंब, दूसरा है आपका आयाम, सॉरी यहाँ पर लिखती हूँ आलंब, भार और आयास। आयाम नहीं, उसको आयास बोलते हैं, ठीक है। इन तीनों के आधार पर ही बांटा गया है। जब आलंब बीच में रहता है तब हमारा बन जाता है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक। जब भार बीच में रहता है, भार का मतलब है जो वस्तु है वो बीच में रहेगी हमारी, तब बनेगा द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक। और जब आयास, आयास का मतलब होता है प्रयास करना या फिर जो आप बल लगा रहे होंगे वो, वो अगर बीच में रहता है तब बनता है तृतीय श्रेणी का उत्तोलक। और बाकी की जो दोनों, जैसे आलम बीच में है तो उसके इधर उधर क्या होंगे, भार और आयास रहेंगे। क्लियर। आलंब का मतलब होता है कि बीच में जहाँ घूमने का होगा ना, जैसे कैंची है, कैंची को जब आप चलाते हो तो एक पॉइंट होता है जहाँ पर कैंची क्या है, कैंची के जो दो आपके वो होते हैं वो घूमते हैं, वही होता है क्या, आलंब। तो देखिए इन सब में आलंब किसमें बीच में होगा, तो सरौता में क्या होता है, सरौता जो है इसमें जो भार होता है वो बीच में होता है, इसलिए सरौता आपका द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है। नेल कटर में भी भार बीच में होता है, सॉरी नेल कटर आपका क्या है, नेल कटर में हम प्रयास बीच में से ही तो दबाते हो तभी तो कटते हैं नेल, तो यानी कि आप प्रयास कहाँ कर रहे हैं बीच में, जैसे चिमटे में करते हो, चिमटे में क्या करते हो, एक साइड घूमने वाला हिस्सा है, चिमटा भी तो मैं बना नहीं पाऊंगी, ऐसा कुछ बनेगा, यहाँ से चिमटा ऊपर नीचे होता है, बीच में हम बल लगाते हैं, यहाँ पर रोटी होती है, ऐसी तो होता है। तो आयास बीच में, इसका मतलब क्या है, वो तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है। तो चिमटा और नेल कटर आपके एक ही कैटेगरी में आएंगे, तृतीय श्रेणी में। बचा हुआ कौन सा है, हेड पंप। तो हेड पंप जो है यहाँ पर वो आपका कौन सा है, प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, ठीक है। ओके, इसमें आलम्ब जो है वो बीच में होता है। एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में आलम्ब बीच में, द्वितीय श्रेणी में आपका भार बीच में, और तृतीय श्रेणी में क्या हो जाएगा, आयास बीच में। एग्जाम्पल लिख देती हूँ मैं सभी श्रेणियों के उत्तो उसके। प्रथम श्रेणी में आपका आ जाता है हेडपम्प लिखा हुआ है, कैंची आ जाएगी, प्लास आ जाएगा। द्वितीय श्रेणी में क्या आता है, सरौता लिखा है, नींबू काटने वाली जो मशीन होती है ना, नींबू निचोड़ने की, सॉरी काटने क्या है, नींबू निचोड़ने वाली मशीन जो है वो इसमें आ जाती है। और तृतीय श्रेणी में आपका चिमटा आ जाएगा, नेल कटर आ जाएंगे, ये सब किसके हैं, तृतीय श्रेणी के उत्तोलक के एग्जाम्पल हैं। अवशेषी अंग होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अति आवश्यक, अनावश्यक या फिर आवश्यक, या इनमें से कोई नहीं। अवशेषी अंग वे अंग हैं जिनका हम प्रयोग नहीं करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये क्या है, अनावश्यक अंगों में आ जाएंगे। तो सी ऑप्शन आपका रहेगा। एसिटिलीन का सूत्र है C H four, C two H six, C two H four या फिर C two H two. Acetylene, acetylene का सूत्र होता है सी टू एच टू, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। सी एच फोर किसका है, तो ये मैथेन का सूत्र है, मैथेन गैस या मार्श गैस का। सी टू एच फोर ये किसका है, तो ये आपका एथिलीन का है, जिसको हम एथीन भी बोलते हैं। और सी टू एच सिक्स ये किसका है, ये आपका एथेन का है। ध्यान रखना ये एथीन है, वो एथेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइएगा, जब वस्तु अवतल दर्पण के मुख्य फोकस व वक्रता केंद्र के बीच में रखी होगी तब प्रतिबिंब बनेगा। ये आपका रहा दर्पण, पी होता है मुख्य फोकस और वक्रता केंद्र सी, जो इस जिस वृत्त से ये काट करके बनाई गई होगी ना दर्पण, वो व, उसका जो केंद्र होता है ना वही कहलाता है वक्रता केंद्र। इनके अगर बीच में रखी होगी तो इसका प्रतिबिंब कहीं ना कहीं बाहर जा करके बनता है, यानी कि अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में। तो ऐसी स्थिति में प्रतिबिंब नीचे बनता है आपका, यानी प्रतिबिंब जो है वो वास्तविक होता है, वस्तु से बड़ा बनेगा और क्या होगा, उल्टा होगा। वास्तविक तो सदैव उल्टे ही रहते हैं, तो आपका जो उत्तर सही रहने वाला है वो कौन सा रहेगा, ए ऑप्शन, कि प्रतिबिंब जो है वो कैसा होगा, उल्टा, वास्तविक और वस्तु से बड़ा।
और तो कहीं नहीं, यहाँ वास्तविक छोटा है तो ये गलत हो जाएगा, सीधा तो बनते ही नहीं है, वास्तविक प्रतिबिंब कभी सीधे नहीं बनते, हमेशा ध्यान रखना सीधे प्रतिबिंब जो है वो आभासी होते हैं और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव उल्टे रहते हैं। नेक्स्ट है तरल सोना कहते हैं पेट्रोलियम, कोयला, कार्बन मोनोऑक्साइड, कोक। तरल सोना हो गया, काला सोना हो गया, ये कहा जाता है पेट्रोलियम को। क्यों कहते हैं, ये क्वेश्चन आपसे 2023 में शायद पूछा गया था। तो तरल सोना इसको इसीलिए कहते हैं कि बहुत महंगा पदार्थ है और कई सारी चीज़ें इससे प्राप्त की जाती हैं, इसीलिए, और तरल पदार्थ है तो तरल सोना बन जाएगा। निम्नलिखित में से पत्ती से संबंधित अंग नहीं है, पर्णाधार, पर्णवृत्त, पर्वसंधियां या पर्णफलक। देखो पर्णाधार, पर्णवृंत, पर्णफलक ये तीनों ही पत्ती के भाग हैं। कौन सा इसमें अलग है? पर्वसंधियां, यही पत्ती से नहीं जुड़ा है। कार्बन का अक्रिस्टलीय अपर रूप है, अक्रिस्टलीय ग्रेफाइट, फुलरीन, लैम्प ब्लैक या फिर हीरा। अक्रिस्टलीय, अक्रिस्टलीय अपर रूप वह अपर रूप होता है जिसमें कार्बन की जो व्यवस्था होगी वो एक अच्छी तरीके से नहीं होगी, ऐसे आप समझ लीजिए, एक व्यवस्थित रूप से कार्बन नहीं जुड़े होंगे। तो ग्रेफाइट हो गया आपका, फुलरीन हो गया, हीरा, ये तीनों ही क्रिस्टलीय अपर रूप हैं। कौन सा अक्रिस्टलीय? तो वो है आपका लैम्प ब्लैक। ऐसी काजल आ जाएगा इसमें अक्रिस्टलीय अपर रूप में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं पाया जाता है? रोटी, चीनी, नमक, कोयला। देखो कोयला में तो कार्बन है ही, रोटी में आपको पता है रोटी सेकते तो जल जाती है हल्की सी की नहीं, ऐसे समझ लो, तो उसमें भी कार्बन होता है। चीनी, चीनी का भाई सूत्र ही है C twelve H twenty two O eleven, carbon इसमें भी है क्योंकि चीनी शुगर जो है जितने भी आपको कार्बोहाइड्रेट्स देखने को मिलेंगे, ग्लूकोज हो गया, सुक्रोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, सभी में कार्बन मौजूद होता है। कौन सा इसमें बचा? एन ए सी एल यानी कि नमक। सूत्र से भी आप इसको निकाल सकते थे। इसका सामान्य सूत्र क्या है, मतलब एन ए, नमक का फॉर्मूला क्या है, रासायनिक सूत्र, रासायनिक सूत्र इसका है एन ए सी एल। कार्बन का क्रिस्टलीय रूप है काजल, जंतु चारकोल, कोयला या फिर हीरा। तो क्रिस्टलीय रूप की बात की है, जस्ट अभी ऊपर क्वेश्चन आया था, क्रिस्टलीय रूप होता है हीरा, ग्रेफाइट भी क्रिस्टलीय है आपका, और फुलरीन, ये तीन ही बस आपको ध्यान रखने, ये तीनों ही क्या हैं, क्रिस्टलीय अपर रूप हैं। आइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर, कौन सी गैस सुरक्षित और ज़्यादातर सभी आग बुझाने की मशीनों में उपयोग की जाती है? Nitrogen oxide, carbon dioxide, sulphur dioxide या नाइट्रस ऑक्साइड। तो ये है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, आंसर रहेगा बी ऑप्शन। दाब का एम के एस मात्रक है न्यूटन, न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर या फिर अर्ग। दाब का मात्रक, दाब का सूत्र पहले तो आना चाहिए। दाब बराबर क्या होता है? बल बटे क्षेत्रफल। बल का मात्रक न्यूटन और क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर, तो दाब का मात्रक क्या हो जाएगा? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। दाब का ऐसा ही मात्रक याद रखना क्या होता है? पास्कल।
तिलचट्टे में श्वसन अंग पाया जाता है, श्वासरंध्र, गिल्स, फेफड़े या फिर इनमें से कोई नहीं। तो तिलचट्टे में पाए जाते हैं एयर होल्स यानी कि श्वासरंध्र। गिल्स पाए जाते हैं जो जलीय आपके जीव होते हैं, जैसे आपका ऑक्टोपस हो गया, ठीक है, और आपका क्या बोलते हैं मछली हो गई, इसमें गिल्स होते हैं। फेफड़े मनुष्यों में हैं आपके फेफड़े। वायु दाब आरोपित करती है केवल ऊपर की दिशा में, केवल नीचे की दिशा में, चारों दिशाओं में या किसी भी दिशा में नहीं। तो वायु हमेशा चारों दिशाओं में जो दाब है वो आरोपित करती है। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या को कहते हैं आवर्तकाल, आयाम, आवृत्ति या इनमें से कोई नहीं। तो ये कहलाती है आवृत्ति, और एक आवृत्ति करने में जो समय लगता है वो कहलाता है आवर्तकाल। बाह्य कर्ण बना होता है अस्थिका, उपास्थिका, उरोस्थिका या इनमें से कोई नहीं। तो बाह्य कर्ण जो होता है वो बना होता है उपास्थियों का, तो उत्तर सही रहेगा बी ऑप्शन। नवीकरणीय संपदा है मृदा, कोयला, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस, कौन सी है इसमें नवीकरणीय? देखो नवीकरणीय संपदाएं वे संपदाएं हैं जिनके भंडार सीमित नहीं है, असीमित हैं, लेकिन फिजूल खर्च करोगे तो फिर तो कुछ भी नहीं बचता है। तो नवीकरणीय ऐसी संपदाएं हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं, उनके संसाधन जो हैं, उनके भंडार जो हैं वो असीमित हैं। लेकिन अनवीकरणीय संपदाएं जो होती हैं उनके भंडार सीमित हैं, उनको बनने में काफ़ी टाइम भी लगेगा अगर आपने इनको ज़्यादा वेस्ट कर दिया तो। तो अनवीकरणीय में आ जाता है कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोल। तो नवीकरणीय के लिए क्या बचा? मृदा। ऐसे ही जल हो गया, सूर्य का प्रकाश हो गया, ये सब क्या है? नवीकरणीय संपदाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु जनित रोग है प्लेग, डिप्थीरिया, हैजा या उपयुक्त सभी। तो ये सभी आपके जीवाणु जनित रोग हैं। आंसर सही हो जाएगा डी ऑप्शन। संचारी रोग है हैजा, कैंसर, मधुमेह या जोड़ों में दर्द। संचारी रोग कौन से होते हैं जो एक दूसरे से फैल जाते हैं एक दूसरे में? तो मधुमेह तो नहीं फैलता, कैंसर भी नहीं फैलता, जोड़ों में दर्द भी नहीं फैलता। कौन सा फैलता है? हैजा। तो उत्तर सही रहेगा ए ऑप्शन। एड्स होता है कवक से, जीवाणु से, विषाणु से, इनमें से कोई नहीं। तो एड्स जो रोग है ये होता है विषाणु के द्वारा, वायरस के द्वारा। कौन सा वायरस उत्तरदायी है? फटाफट से कमेंट में टाइप करिए। और साथ साथ एड्स की फुल फॉर्म भी आनी चाहिए। एड्स की फुल फॉर्म क्या है? दाब अधिक होता है बैठने पर, एक पैर पर खड़े होने पर, दोनों पैर पर खड़े होने पर या लेटने पर। दाब का सूत्र क्या है? P बराबर F अपॉन A। तो दाब देखो किस कंडीशन में देखोगा, जब आपका क्षेत्रफल कम होगा।
क्षेत्रफल कम होगा तो दाब कैसा हो जाएगा? अधिक हो जाएगा। तो इसमें देखो क्षेत्रफल कम कहाँ पर होगा? बैठने पर या एक पैर पर खड़े होने पर या दोनों पैर पर खड़े होने पर या लेटने पर। दाब सबसे कम, सबसे अधिक कम मिलेगा जब क्षेत्रफल कम होगा, और क्षेत्रफल कम मिलेगा एक पैर पर खड़े होने पर, तो दाब वहाँ अधिक हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बल को बराबर रखते हैं, बल को हर कंडीशन में हमने पाँच न्यूटन ही रखा और हम क्षेत्रफल को अगर देखें, क्षेत्रफल को घटाते जाएंगे तो दाब बढ़ता जाएगा, क्षेत्रफल को अगर बढ़ाते गए तो दाब घटता जाएगा। ठीक है, तो ये होता है। नेक्स्ट आइए थर्टी वन क्वेश्चन पर, एल्केन का सामान्य सूत्र है C N H two N plus one, C N H two N, C N H two N minus two. ये मैंने आपको कराए भी थे, भी 2023 का शायद पेपर कराया था, वहाँ मैंने आपको सारे बताए भी थे। एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus one और आपका एल्कीन का होता है, एल्कीन का होता है C N H two N और एल्काइन का होता है C N H two N minus one. रक्त दाब का मापन करते हैं, ब्लड प्रेशर किसके द्वारा मापते हैं? स्फिग्मोमैनोमीटर, बैरोमीटर या स्टेथोस्कोप। तो भाई रक्तदाब, ब्लड प्रेशर को हम मापते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। बैरोमीटर से तो हम वायुमंडलीय दाब का मापन करते हैं, स्टेथोस्कोप से वो धड़कन का मापन। ठीक है, अशुद्ध रक्त बहता है शिरा में, धमनी में, पल्मोनरी धमनी में या ए व सी दोनों में। तो देखो अशुद्ध रक्त हमें पता है शिराओं में बहता है, और दो मैंने आपको शिरा और धमनी और बताई थी, एक थी पल्मोनरी शिरा और एक थी पल्मोनरी धमनी। बताया था कि जैसे ही पल्मोनरी वर्ड लग जाए वैसे ही शिरा और धमनियां जो काम कर रही थी उसका उल्टा करने लगेंगी। यानी कि धमनी में आपको पता है कौन सा रक्त बहता है, शुद्ध रक्त। तो जैसे ही पल्मोनरी वर्ड लगा अब इसमें कौन सा रक्त बहेगा, अशुद्ध। तो आपका उत्तर रहेगा ए और बी दोनों सही है, इसलिए आंसर सही हो जाएगा डी ऑप्शन, ए व बी दोनों में। ठीक है, कुकिंग गैस एलपीजी में किसकी मात्रा अधिक होती है? मीथेन, ब्यूटेन, एथेन या एथिलीन। कुकिंग गैस जो आपकी एलपीजी है, पहले तो बताओ किसका मिश्रण है, एलपीजी में किसका मिश्रण होता है? तो याद रखना है एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है और इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा होती है ब्यूटेन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, माध्यम बदलने पर प्रकाश की चाल बदलती है, प्रकाश विद्युत चुम्बकीय तरंग नहीं है या उपर्युक्त सभी। तो देखो प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, ये बिल्कुल सही बात है। ये एक्स, ये वाला एक्सपेरिमेंट भी करवाया गया होगा छोटे पे कि तीन गत्ते समान मात्रा के लेकर के काट लीजिए, बीच में सभी में होल कर लीजिए, इधर से जब आप टॉर्च के द्वारा प्रकाश डालोगे तो प्रकाश क्या है, इन छिद्रों से होता हुआ बाहर निकलता है। जैसे ही गत्तों को ऊपर नीचे किया वैसे ही प्रकाश क्या है, आर पार नहीं निकलता। तो यहाँ से स्पष्ट होता है कि प्रकाश क्या है, सीधी रेखा में चलता है। माध्यम के बदलने पर प्रकाश की चाल भी बदल जाती है, निर्वात में अलग होगी, वैसे अलग होगी, तो माध्यम बदला तो प्रकाश की चाल भी बदली।
ये वाला पॉइंट गलत हो गया। प्रकाश जो है वो एक विद्युत चुंबकीय तरंग है और यहाँ पर लिखा है नहीं है, तो यही पॉइंट गलत हो गया। हमसे गलत वाले ही पूछा था, इसीलिए उत्तर हमारा यही वाला सही हो जाएगा। ऊष्माधारिता का मात्रक है कैलोरी प्रति डिग्री सेल्सियस, कैलोरी पर मीटर, जूल सेकेंड या फिर किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर। ऊष्माधारिता का मात्रक होता है कैलोरी पर डिग्री सेल्सियस। आपको जूल प्रति केल्विन लिखा हुआ मिल सकता है, ये भी सही है। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले अभिलंबवत बल को कहते हैं ऊर्जा, दाब, कार्य या आवेश। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल क्या कहलाता है? दाब कहलाता है। उत्तर रहेगा बी ऑप्शन सही। प्रकाश के अपवर्तन से होने वाली घटना है तारों का टिमटिमाना, पेंसिल का मुड़ जाना या फिर पानी में सिक्के का वास्तविकता से ऊपर दिखना। ये सारी घटनाएँ जो हैं ये प्रकाश के अपवर्तन से ही जुड़ी हुई हैं। तारों का टिमटिमाना जो है वो भी प्रकाश के अपवर्तन की घटना है। पेंसिल को जब हम पानी में डालते हैं तो पेंसिल हमें हल्की सी तिरछी दिखती है, वो भी अपवर्तन के कारण ही दिखती है। और पानी में जब हम सिक्का डालते हैं तो सिक्का हमें थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखता है, इसी कारण दिखता है। तो आंसर आपका सही रहेगा डी ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस या अवतल दर्पण। अवनी ट्रिक बताई थी, बस वही ध्यान रखना। अव यानी कि अवतल और नी मीन्स निकट दृष्टि दोष। अब दर्पण तो भाई यूज नहीं करोगे, क्या यूज करोगे? लेंस ही तो करोगे। तो आंसर सही रहेगा अवतल लेंस। उत्तल लेंस का प्रयोग हम किस में करेंगे? दूर दृष्टि दोष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक हैं Aryabhata, doctor Howard Michael, doctor Vikram Sarabhai. तो भाई यही हैं आपके जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु से प्राप्त होने वाली प्रतिजैविक है स्ट्रेप्टोमाइसिन, नियोमाइसिन, पेनिसिलिन या ए व बी दोनों। तो देखो ये ऐसे चार तीनों जो लिखी हैं तीनों ही प्रतिजैविक हैं। इसमें जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है और नियोमाइसिन है ये दोनों ही जो हैं वो आपकी किससे प्राप्त होती हैं? जीवाणुओं से। तो इसलिए आंसर आपका सही हो जाएगा डी ऑप्शन। और ये जो पेनिसिलिन है ये किससे प्राप्त होती है? ये कवक से प्राप्त होती है। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ठीक है, चलो एजुसेट क्या है? शैक्षिक समिति, शैक्षिक उपग्रह, शैक्षिक कार्यक्रम या शैक्षिक प्रबंधन। तो एजुसेट की जो फुल फॉर्म है वो है एजुकेशनल सैटेलाइट, यानी कि एजुसेट क्या हो गया? एक शैक्षिक उपग्रह।
एजुकेशनल सैटेलाइट की हिंदी क्या है? शैक्षिक उपग्रह। फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं 22 अप्रैल, 5 जून, 22 मई या इनमें से कोई नहीं। तो विश्व पर्यावरण दिवस हम मनाते हैं 5 जून को। फटाफट से टाइप करिएगा 22 अप्रैल और 22 मई को हम कौन सा दिवस मनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यही क्वेश्चन बन जाएगा, 22 जून को कौन सा दिवस मनाते हैं, सॉरी 22 मई को कौन सा मनाते हैं, 22 अप्रैल को कौन सा मनाते हैं, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका N A two C O three into ten H two O रासायनिक सूत्र है धावन सोडा, खाने का सोडा, चूना पत्थर या फिर ग्लूकोज। तो ये सूत्र है धावन सोडे का। फटाफट से बताओ खाने के सोडे, चूना पत्थर, ग्लूकोज का सूत्र क्या है। खाने के सोडे का सूत्र होता है N A S C O three, glucose का होता है C six H twelve O six और चूना पत्थर का होता है सी ए सी ओ थ्री। प्रतिजैविक औषधि है पेनिसिलिन, इंसुलिन, ऑक्सिन या ऑल्ड्रिन। तो प्रतिजैविक औषधि इनमें से कौन सी है? इनमें से आपकी पेनिसिलिन किससे बनती है भाई? कवक से, कवक के द्वारा ये प्राप्त होती है पेनिसिलिन। ठीक है, इंसुलिन आपका हार्मोन है जिसकी कमी जब हो जाती है तो मधुमेह रोग हो जाता है, यानी कि डायबिटीज़ हो जाता है। और इंसुलिन कहाँ से निकलता है? अग्न्याशय जो ग्रंथि है आपकी, वहाँ से ये निकलता है। तो इतने ही क्वेश्चन रखने थे आज मुझे, 45 क्वेश्चन हो चुके हैं, आज इतना ही रखती हूँ। फिर मिलूंगी आपकी नेक्स्ट क्लास में। क्लास कैसी लगी सभी लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.